लोग अस्वागत करता हूँ अपने चैनल पर आज बात करते हैं एस्टेट रिजल्ट पॉब्लिस करने के सबंध में हम बात कर रहे हैं उस केस पर जो बहुत सारे परिसान अवेरती बीएसीवी बोर्ट पर करना चाहते हैं तो मैं बता दू कि केस हो चुका है अभी मैं केस के बारे में पूरा डिडिल्स नहीं बताऊंगा लेकिन मैं दावे के साथ का सकता हूं किया केस हम लोग 200% जीतेंगे वकील के बारे में इसलिए नहीं बता रहे हैं बहुत सारे ऐसे अप पोजिसन वाले हैं जो केस में अरंगा लगा सकते हैं यहां पर हेडिंग दिया हुए कि दलाल नीरत के बाकावे में ना आए तो नीरत कुपार ने एक वीडियो जारी करिया है नीरत कुपार खुद एक बहुत बड़ा दलाल है वह आपको वीडियो में क्या किया हुआ है कि विद्यारतियों को बरगला कर चंदा नद देने के ल यह प्रूप के नाम पर हमेसा वार्षप यह टेलिग्राम जो असकीन रहता है मैसेज उसका स्कीन सॉट दिखाता है ऐसा स्कीन सुट आप भी बना सकते हैं कोहचन वायरल का भी यह स्कीन सॉट ही दिखा रहा था उस समय भी तो आप बताईए आप कोहचन का फोटो घीच कर आ लीजिए ठीक है और स्कीन सॉट ले लीजिए तो यह क्या कि पूर सुटम जी को बदनाम करने की साजी से ताकि कोई पैसा न दे और हमारा केस पैसा के भाव में कमजोर पर जाए और हम लोग केसी हार जाए तो मैं आप लोगों से कहना चाहता हूं कि आप किसी के भाकावे म में आए और अपनी दिमाग चलाए आपको खुद सोचना है कि आप रिजल्ट पब्लिश करवाने के पक्ष में या दलाल नीरच के पक्ष में पैसला आपका है अगर हम लोग आप लोग कहेंगे ताभी हम लोग मैं पूरसोतम जी का वेका बैंक एकाउंट डिटेल्स आपक अपनी सुख्षा मिसाल दे भी सकते हैं नहीं भी दे सकते हैं आप इसके लिए स्वतंत्र हैं लेकिन याद रहे यह केस जो है एक विश्यस वैक्ति के निजी स्वास के लिए नहीं लड़ा जा रहा है एक विश्यस वैक्ति आदमी की जीत नहीं माने जाएगी यह सभी 37335 बिजारतों के जीत मानी जाएगी तो पहले आप लोग बुरस्वत्तम जी का ओडियो क्लिपसी ने जिसमें यह पर कंडिडेट एक हजार रुपया देने के लिए बोल रहे हैं तो यह जरूरी नहीं कि आप एक हजार रुपया ही दे आप अपनी समर्थ के अनुसार आप सो जासा करों कि देजसें कर रहे हैं जो कर यह चेसा कंड़ा देप यह लाकृत पहली सकते जीक कि बीहार बोट के पास कोई प्रूफ ही नहीं है कि परीचा में धांदली हुई है और प्रसपत सिलेवस आउट है क्योंकि अनन्द किस्वर खुद बोले थे कि एकजाम में कहीं धांदली नहीं हुई है और कोचन सबी सिलेवस के अनुशार थे हैं आपको प्रूफ दिखाना शाक है इस पेपर कटिंग में आनन किस्वर बोल लहें कि परेट अरा किनुशार ही पूछे गए थे प्रस्ट में जब आननन कि खुद बोले हैं कि परीचा में धांदली नहीं हुई है और परीचा पैटान के अनुशार पूछे गई तो इसको रत करने का क्या मतलब है तो क केस जीतने का जो परसेंटेज बहुत ज़्यादा है हम लोग जीती जाएंगे इस केस को यह पूर सोतम जी का आयकर विवाग इंकम टेक्स डिपार्टमेंट का यह आपका बना हुआ है यह पेन कार्ड है आप पेन कार्ड पर उनका नाम देख सकते हैं प्रूफ के टोर पर हम लोग इसे अपनी लाइफ थोड़े ही बात करने देंगे अगर आज हम लोग देंगे रिजल्ट नहीं बचाय तो फिर बहाली के लिए अगला पांच साल इंतेजार करना पड़ेगा आपको पता नहीं है कि सरकारे जान बुठकर केस करवाती है कि बहाली लटकी रहे और उस पर इलजाम भी ना है आपको पेमेंट देने में भी सरकार को कोई आमदनी नहीं है जबकि इसी पैसे का हुआ इधर उदर पुलट पुलट करके पूरे चुनावी खर्च निकाल सकता है तो फैसला आपको करना है कि क्या आप करना चाहते हैं अब मैं कुछा स्कीन सोट दिखाना चाहता हूं जो बीदार्थियों ने पुरस्वत्म जी के एकाउंट में पैसा दोनेट किया है तो देखि और इस भाई साहब ने 500 रुप्या दोनेट किया है उनके अकाउंट में पुरस्वत्म जी के अकाउंट में और इस भाई साहब ने तो इतना 100 रुप्या दोनेट किया है तो आप अपनी स्वक्षान उसार जितना चाहे उतना दोनेट कर सकते है या आप पर डिपेंड करता ह है ठीक है आप किसी के प्लेशर में आकर ना करें अब मैं आपको उनका ओडियो क्लिप सुनाने जा रहा हूं तो प्रीज उस ओडियो क्लिप को ध्यान से सुनने के बाद ही कोई नीरने ले कुछ पाती रखना चाहता हूं जैसा कि हम लोग सब जानते हैं कि परिख्यादात कर दी गई है और सरकार की तब से तरह तरह के प्रलोबन दे जा रहे हैं कि एसा कुछ नहीं है आप सभी इस चीज़ से वाखिफ हैं कि अभी कोरोना से लोग ग्रसित हैं और जून जुलाई कि इस 2020 में भी ऐसा कुछ अगर सरकार बोल लेगा ऐसा कुछ प्रलोबन दे रही है कि एकजाम कंड़क करवाएगी तो यह गवर्मेंट द्वारा दिया हुए एक जूठा वादा होगा तो एस्टेट जैसा कि हम जानते कि एस्टेट को बिहाद सरकार की ताब से एस्टेट अगरा किया कि आप हमारे केस को लड़ें और वो बतना हाइकोट के टॉप फाइव वकिल में आते हैं अभी नाम उनका नहीं पता पाऊँगा उसके लिए माफ कीजिएगा क्योंकि कॉन्फिडेंशल है और उन्होंने बोला है कि आप इस बात पर चुनोती कर सकते हैं विहा इस में मैं यह चाहता हूं कि सभी साथियों आर्थी कुप से आप मदद करें जैसा कि कल साम तक हम लोगों को एक लाग मैंतीसे अरुपया वकिल साथ को दीना है और हम बहुत सारे साथी इस बात पर इस डिसकसन वी की हैं और यह सभी लोगा सजेशन था कि मीनिमाम एक हजा बहुत दूखी हो गया है कि यह बाषय से बिहार सकार ने कैंसल कर दिया तो इसको हम लोगो ने चौन होती दिया है चोना है प्रत्रक में और कह तो और हमें पुरा विसौआस है कि हम लोगर की जीत होगी इसलिए सभी साथियों से यह निवेदान है कि आप लोग एक ही खाजार उपया पर केंडिडेट जो है आथिक मदद करें एक अकाउंट नमर जो है पुर्सोत्तम को नाम का मैं पुर्सोत्तम को नहीं बोला हूं है अप किसी और के नमर पर कोई भी एक पैसा सेर ना करें और क्योंकि मैं इसलिए बोला हूं कि मेरे नाम का पिछली बार भी कुछ लोग जो हैं मेरे नाम के इस्तेमाल करते हैं गलत गलत अफवाय हैं बहुत सारे गृप में फैलाया थे हैं तो इस चीज़ को ध्यान में रख प्रस्ट का जो ट्रांजक्शन कीजिए उसका स्कीन बेज़न और उस इसकी इसकी बनाव गया जिसमें जो लोग आर्थी गूप से मदद करेंगे उनकी पूरी डेटा और उनके साथ पूरी पारदर्शिता जो भी उनका कंट्रोड़ूशन होगा या जो केस की जो भी स्टे कि हर एक चीज का ट्राइंस्पेंसी हो और इसलिए मैं बोला कि कल्व कि कोई यह ना बोले कि पूर्शोत्तम कुमार किसी का पैसा खा गया है या दलाल हूँ या किसी तरह का और बहुत तरह कि यह लोग होते हैं जो साजिस करते रहते हैं मुझे बदनाम करें के लिए इस से जो भी होगा सब का हख है सब का एक contribution है तो सब का हख बनता है सब को जानने के लिए तो मेरे साथियों से यह निवेदन है कि आप जल्द से जल्द आर्थिक रूप से एक एक हजार रुपया मदद करें और कल एक लाग 35 रुपय हमें वकिल्स आपको जमा करना है और टॉप फा इसलिए मैं अभी नहीं बता रहा हूं समय आने पर सभी साथियों को हर चीज के लिए हर चीज से अपडेट किया जाएगा और कुछ अपने साथियों का नाम लेने चाहूंगा जो इसे मैं खासकर की निवेन करता करना चाहूंगा कि वह बहुत लोगों से जूड़े हैं और नियायती जी और 2019 का जल्द से जल्द परकासित कीजिए तो मैं अपने कुछ साथियों का नाम लूँगा जैसे हितेश जी हुएं गौतम गौतिक पूल हुएं सहरसा के के सब जहां और ब्रच किशोर जी आमित तिवारी जी सौरफ सर्मा हुएं अनु जी हुएं बहुत सार हुएं यह कॉएं अधिन यह कि हमें आपका पाने पैसा में नहीं जाएगा और बस हम लोग तो जीते हुए पस कुछ लोग जो है फोर टॉन्टी वाले लोग उन्होंने हमारे यह सफलता उन्हें रवास नहीं आया और लोगों के सफलता को रोकने का परयास किया लेकिन हमे लोग जो है स्टेट 2019 के जितने में केंड़ेट हैं जो बहुत महिनत कि उनको ज़रू सफलता मिलेगा और उन्हें वो सिख्चक जरूर बनेंगे तो हमें हालना नहीं है हम लोग हाइप में चुनोती दिये हैं नियाले से हमें नियाय मिलेगा और किसी चीज की डर्नने की बात किसी तरह के आपके मन में अगर किसी तरह का कोई ख्याल आता है तो आप मेरे से डिरेक्ट बात करें मेरा नंबर सभी लोग साथियों क्या है और यहीं बोलूंगा कि थोड़ा टाइम कम है लेकिन सभी लोग जो है आर्थियूप से आप लोग मदद करके भागिदार बने और स्टेट का जो रद किया गया है विहार सरकार को विहार सरकार तो वारा और उसे में हम लोगों ने चुनोती दिया है पुरा डिराक्टिम रूपने सब कुछ तयार है और एक चीज़ और मैं बता हूँगा मुझे अभी एजुकेशन डिपार्टमेंट से मुझे फोन आया थ धक्रैम आयए तो उन्होंने बोला है कि हम लोग भी पंप्लेयंट के आरा है और हम लोग इस चीज़ दिज़Two है ऑर बीहार सकहर को यहार को वापस लेना चाहिए पूरी तार से उन्होंने गलत कि आप सरकार को बताइए कि बहुत दाकुरोशी थे लड़के उनके साथ गलत हुआ है तो जल से जल उनको बोलिए कि यह जो नहीं ने डिक्षिन लिया उसको रद करें और एस टेट उन 219 करें प्रकासित करें तो मैं सभी साथियों को यहीं बोलूंगा एक पुना फिर लास् अपी बहुत तरह के लोग बहुत तरह के यह गलत है मी यह सब बहुत सारे चीज होते हैं फेलाएंगा फ्वा फेलाएंगे लेकिन किसी चीज को नहीं देखना वापस हमें पतना हाइपूर्ट जो है नियाले पर विश्वास करकना और हमें पुरा विश्वास है कि मैं वहा अपता रहुँगा जब तक हमें नयानी मिलेगा और मैं ये भी बादा करता हूं कि आपके एक प्याशा पानी मिनी जाएगा और किसी तरह से कोई अगर गलत है मिनी आपको पैदा नहीं होगा कि हाँ आपका पैसा कर मिसी उजव रहा है पूरी पारदर्शिता रखी बस हमें unity बना के रखना है, unity कुछ भी करा देता है, सरकार के पास पहुच किया है, चीज की, बहुत आक्रोसीत है, तो हमें सरकार से भी हमें तो पहले नियाले जाना है, और नियाले से वहां से लड़ाई करना है, और हमें दो नियाया चाहिए भाई, इसलिए सभी साथी जो हैं, इसमेन आर्थिक रूप से मदद करें, एक हजा रुपया है, सभी लोग कंटूबरिशन क करें, कल साम तक हम लोगों को एक लाक मेंतिसार रुपया, वकिल साथ को तॉप फाइड में आते हैं, वो बहुत उन्हेंने पूरा प्रॉमिस किया है कि हम एक जीत की, और अगर कोई साथी जाना चाहते हैं, मैं बताओंगा, उडेट बताओंगा कि किसीं क्या करना है, अग आप भी जान सकते हैं, जो उचानना चाहिएगा, कि हाँ केस का क्या स्थिती है, पैसा कहां खर्च हो रहा है, कितना आया, क्या हुआ, सारी चीज में पारते सिता रखी जाएगी कि कल होके किसी पर कोई उंगली न उठाए, ना आप हम पे, ना हम आप पे, इसलिए सभी जल्दों आप लोग आर्थिक मदद करें, जल से जल प्रुसोत्तम कुवान राम का, मैं प्रुसोत्तम कुवानी बोला, एक आनतनमर जारी किया जाएगा, उस पर आप जो है, आर्थिक मदद के लिए, डिश्चल टैंजक्शन करें और इसका स्कीन सॉट भी रखें, और मेर बात को खतम करता हूँ, धन्यवासाँ